एलो फ्रेंड्स स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है विकास 31 टैक आज मैं आपको सिखाऊंगा कि अगर आप अपने जीमेल आइडी में लोगिन नहीं कर पारे हैं उसका पासवर्ड भूल गए हैं तो आप उसे कैसे रिकवर कर सकते हैं मोबाइल नंबर के बिना ठीक है तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो तो सबसे पहले आपको अपने क्रॉम ब्राउजर ओपन कर लेना है ठीक है उसमें यहां पर डालना है आपको www.google.com गूगल पर क्लिक करना है ठीक है मैंने यहां पर जीमेल से एक से लोगिन किया हुआ है एक आइडी से तो मैं आपको दूसरी आइडी के लिए करके दिखाऊंगा ठीक है तो मैं इस ब्लू वाले आइकन पर क्लिक करूंगा add another account करूंगा जिसको मुझे रिकावर करना है वो ठीक है उसके बाद next करेंगे अब हमें password नहीं पता तो हम four quote password पर क्लिक करेंगे ठीक है उसके बाद यह बोल रहा है enter the last password you remember using with this google account तो हमें वो password भी नहीं पता है तो try another way पर क्लिक करेंगे उसके बाद यह बोल रहा है get a verification code google will send a verification code to this email id यह वो email id है हमारी जो हमने इस account को बनाते वक्त उसमें डाली थी तो हम इस पर send पर क्लिक करेंगे और verification code इस email id पर आ जाएगा यहां पर send पर क्लिक करेंगे ठीक है अब इस इस वाली email id को open करेंगे मैंने open कर रखी है तो यह देख लिए यहां पर आ गया है verification code इस पर क्लिक करेंगे यह है 247693 इसको वहां पर enter कर देंगे 247693 इसके बाद next पर क्लिक करेंगे अब यहां से हमें बोल रहा है create a strong password तो अब हम यहां पर एक नया है उसी को उसके बाद से password पर क्लिक कर देंगे यह बोल रहा है वह password बना है जो आपने पहले यूज ना क्या हो ठीक है यह चेक प्यूर डिवाइस उसके बाद यहां पर continue पर क्लिक करेंगे और इस तरह से आपका यह account खुल जाएगा आप इस इमेल पर क्लिक कर लेंगे यह आप देख सकते हैं आपका यह एकाउंट रिकावर हो गया है बीना मोबाइल नंबर के ठीक है अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक जरूर करें और अगर चैनल पर नियू है तो इसे सब्सक्राइब करें थैंक यू वेरी मच्छ